So let's start chapter number nine The Widow. First of all मैं स्टार्टिंग दिस चैप्टर में आपको पहले कैरेक्टर्स के नाम बता देना चाहती हूँ, क्योंकि आने वाली स्टोरी में आगे पेजेस में ना कुछ कैरेक्टर्स के नाम तो लिए गए लेकिन उनके रोल हमें नहीं दिखाई है, तो बिकॉज ऑफ दैट आपको बहुत कन्फ्यूजन होगी, इसलिए मैं मेन कैरेक्टर्स के नाम आपको ऑलरेडी बता देती हूँ, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो मेन कैरेक्टर यहाँ पर है, जो यंग वीडो है, जो बहुत कम एज में विधवा बन गई थी, वो जो छोटी सी बच्ची उसका नाम है Brinda. उसके जो फादर है उनका नाम है मलाया एंड उनकी जो Brinda की जो मॉम है, माँ मतलब कि जो उसकी माँ है, उनका नाम है झूलन एंड जो झूलन के भाई है उनका नाम है विभूति। एंड एक और लड़की का नाम दिया गया है स्टोरी में, लेकिन उसका रोल नहीं दिखाया गया, इसलिए मैं उनका नाम नहीं ले रही। आने वाले स्टोरी पेजेस में आप उसका नाम सुनोगे। Let's start this chapter 9. On reaching Duhubulia, a crowd had started to gather and swell behind him till they approached Malai's hut. जब वो लोग दुहबुलिया पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि एक क्राउड होता है, भीड़ भाड़ की जगह होती है ना, जैसे ही वो लोग मलायस के घर तक पहुंच रहे होते हैं, उस उन्हीं के पीछे पीछे सारा क्राउड आते जा रहा था। It indicated no support but an uncomfortable curiosity. यहाँ पर वो लोग किसी चीज़ में मदद नहीं कर सकते थे, लेकिन उनको इतना उसमें क्यूरियोसिटी था, उनको इतना लगाव था उस बातों को सुनने में, अगर वो उनको अनकम्फर्टेबल भी फील करते तब भी वो उस चीज़ में इंटरेस्ट रखते। Bibhuti suddenly grew anxious as the thronging mass looked on solemnly. He picked up Brinda and patted her clothes in place. तो जैसे ही वहाँ पे विभूति जो होता है, मतलब कि विभूति ने बताया झूलन के जो भाई होते हैं, यानी कि ये क्या लगते हैं, Brinda के मामा लगते हैं, तो वो क्या होता है, बहुत एंशियस, उनको बहुत तो अजीब फील होता है, मतलब कह सकते हैं वो बहुत घबराहट फील कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको नहीं पता कि उनके जो यहाँ पे जो Brinda है उसके साथ क्या करने वाले हैं विलेजेस में, तो that's why he was anxious. As a thronging mass looked on solemnly, जैसे ही तो थ्रॉनिंग यानी कि जो क्राउड होता है वैसे वो लड़की यानी Brinda को देखता है, एकदम सीरियसली मैनर में वो लोग देख रहे होते हैं। तो बिकॉज ऑफ दैट विभूति क्या करते हैं, Brinda को उठाते हैं, उनके क्लोथ्स को पैट करते हैं, ठीक है, एंड फिर उसको ले जाते हैं, उसका हाथ पकड़ के कहाँ तक ले जाते हैं। He took her hand and unsurely walk to father's house. तो वो Brinda के फादर के घर जाते हैं। अनश्योरली मतलब कह सकते हैं यहाँ पर उनको पता नहीं कि वहाँ पे जाएंगे तो क्या होगा। Much to the chagrin of the elders who were seated on a charpai outside the hut whose doors were tightly closed. तो जो यहाँ पर जो चार्जिंग यानी कि कह सकते हैं जहाँ पर एल्डर्स लोग थे, जो बड़े बड़े लोग होते हैं ना विलेज के, कह सकते हैं सरपंच और जितने भी बड़े बड़े एल्डर्स होते हैं, वो लोग क्या थे, वो लोग एक हट था उस वहाँ, उसका जो क्लोज एकदम उसका जो डोर था वो पूरा क्लोज था, ठीक है, उसके आगे में ही वो लोग बैठे हुए थे, चारपाई पे बैठे हुए थे, एक ट्रेडिशनल बेड होता है, ठीक है, उस पर बैठे हुए थे वो। एंड वो किसी चीज़ से प्लीज़ नहीं थे, ठीक है, प्लीज़ मतलब कि वो किसी चीज़ से मतलब कि वो चीज़ वो एक्सेप्ट नहीं करना चाहते, किसी चीज़ को वो उनको अच्छा नहीं लग रहा कि वो उनको एक्सेप्ट करे, मतलब वो कुछ उनको ऐसा चीज़ें ऐसे बातें जो उनको डिस्ट्रेस बना रही है, उनको तकलीफ़ दे रही है, बिकॉज ऑफ दैट ओके उनको अनोइंग फील हो रहा था।
The young child widow, oblivious of the fateful future that awaited her, broke loose from his grip and ran towards her hut. तो यहाँ पर जो यंग चाइल्ड विडो थी, यानी कि जो Brinda थी, वो अवेयर नहीं थी, ठीक है? उसको पता नहीं था कि उसके फ्यूचर के साथ क्या होने वाला है, क्या विलेज वाले उसको निकाल देना चाहते हैं घर से या उसके विलेज से, because of that उसको पता नहीं था, इसलिए वो क्या करती है, अपने हट तक वो भागती है, अपने पापा का जो घर होता है ना, मतलब अपने ही घर पे वो जाकर भागती है। माँ माँ झूलन, she ran to the hut but the door were tightly closed. वो माँ माँ झूलन यानी कि जो अपनी माँ को कहती है माँ माँ झूलन करके वो जाती है अपने घर तक पहुँचती है, दौड़ती है अपने घर तक। जो वहाँ पर बट यहाँ पर क्या होता है, जो डोर होता है घर का वो टाइटली एकदम बंद था, क्लोज था। She heard a wail. She didn't understand why the village was so deathly quiet and worse still, while father, who couched on the ground in front of the panchayat, will not meet her gaze like he didn't know her. तो कुछ किसी को रोने की आवाज़ सुनती है, किसी को कोई रो रहा है उस घर के अंदर, उस हट के अंदर, ठीक है ना, ठीक है। तो उसके बाद वो समझती नहीं है कि ये जो विलेज वाले लोग हैं इतने डेथली क्वाइट, इतना चुप क्यों है, ठीक है, मतलब कि डेथली क्वाइट कह सकते हैं। तो जब कोई मर जाता है ना तो कितना पूरा क्वाइट हो जाता है सब कुछ, तो वैसे ही पूरा डेथली क्वाइट था, ठीक है। And worse still why her father who crouched her, तो उसको पता नहीं था कि उसके जो पिता है वो क्यों ज़मीन पर बैठे हुए हैं, पंचायत के सामने हैं एकदम, ठीक है, वो वहाँ पर बैठे हुए हैं एंड पंचायत उनके सामने है। एंड वो नॉट मीट अ गेज, तो वो जो उसके पिता थे वो Brinda को नहीं देख रहे थे, ठीक है। एंड ऐसा मतलब उसको लग रहा था कि वो उसको देख रही जैसे कि वो जानते ही नहीं कि वो कौन लड़की है। She spotted her friends peeping from behind their mothers but not coming forward to meet her. तो अपने कुछ दोस्तों को देखती है, जब अपनी शादी से पहले वो जितने भी दोस्तों के साथ खेलती थी तो उसको स्पॉट करती है, लेकिन उसके जो फ्रेंड्स थे वो अपनी माँ के पीछे छुप जा रहे थे, ठीक है। थे वो पीपिंग बिहाइंड देयर मदर्स, लेकिन वो उससे मिलने वो आगे नहीं आ रहे थे, वो अपने दोस्त से मिलने के लिए, Brinda से, Brinda से मिलने के लिए, ठीक है। The word had already reached Malaya's house before Vibhuti and Brinda had. तो जो वर्ड यानी कि यहाँ पर जो सजेशन कह सकते हैं, जो नॉर्मली जो इनका डिसीजन था वो ऑलरेडी मलायस के घर तक पहुँच चुका था, ठीक है। जब तक विभूति और Brinda पहुँचते तब तक ही उनके घर चला गया था डिसीजन क्या होने वाला है Brinda के साथ। The village elders eyed them for a sizable moment and shook their heads, squatting on the ground before them. So वहाँ पर जो एल्डर्स लोग जो बैठे हुए थे ना, वो कुछ चीज़ के लिए, कुछ डिसीजन के लिए वो क्या करते, कुछ देर तक तो वो लोग चुप रहते हैं, ठीक है, कुछ देर के लिए वो एकदम क्लोजली सुनते हैं, मतलब कि एकदम चुपचाप क्वाइट रहते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, फिर अपने हेड को ऐसे शूक करते हुए कहते हैं, मतलब किसी चीज़ के लिए वो डिसएग्री कर रहे होते हैं, वो एग्री नहीं कर रहे होते, ठीक है, अपने ऐसे सिर हिलाते हुए कहते हैं कि ऐसा कुछ कह नहीं रहे थे वो, लेकिन अपने सर को हिलाते हुए वो उसकी बात से डिसएग्री कर रहे थे किसी चीज़ के लिए, ठीक है।
Malaya was sobbing. He had not lifted his head to face the shame and helplessness. He kept wiping his face with the loose end of a turban and no other family member was in sight. जो मलाया था वो रो रहे थे, ठीक है, he was crying because of you know इतना डिस्ट्रेस हो गया कि अब उनकी जो बेटी को वो विलेज वाले अब, सब कुछ देखेंगे, ठीक है, मतलब कि विलेज वाले उसकी बेटी को विलेज से निकालने वाले। यहाँ पे एक्चुअली शो नहीं किया गया कि रियलिटी में करने क्या वाले हैं, विलेज के डिसीजन क्या है, लेकिन कुछ ना कुछ वो ऑब्वियसली करेंगे, ठीक है। He had not lifted his head to face the shame and helplessness. तो वो जो मलाया है अपने अपना सर वो नहीं उठाता, ठीक है, क्योंकि वो बहुत शेम फील कर रहा था कि वो अपनी बेटी को इवन बचा भी नहीं सकते इन विलेज वाले लोगों से जो उसको बैड वुमन समझ रहे हैं, ठीक है। He kept wiping his face with the loose end of the turban. तो एक टर्बन मतलब कह सकते हैं कपड़ा जो होता है जो मोस्टली ऐसे रहता है ना उनके शोल्डर पे, वो उससे क्या करते हैं अपने आंसू को पोंछते हैं। And then no other family member was in sight. तो वहाँ पर कोई और अलग मेंबर फैमिली मेम्बर नहीं था, ठीक है। On seeing her father Brinda excitedly turn and ran up to him. Baba Baba I am back, she squealed with delight although unsure of his reaction. तो जब अपने वो पिता को देखती है Brinda तो क्या करती है, एक्साइटेडली एकदम एक्साइटेड होती है ना, तो वो जाती है उन, उनके पास भाग के जाती है और कहती है बाबा बाबा I am back, यानी कि बाबा मैं वापस आ गई। She squealed with delight although unsure of his reaction. ये स्क्वेल्ड मतलब कि बहुत एक्साइटमेंट में वो रोती है, ठीक है। एंड उसके बाद वो अनश्योर नहीं थे कि उनका जो रिएक्शन जो है बहुत, उनका रिएक्शन ऑब्वियसली मिल नहीं रहा, क्योंकि जब वो एक्साइटेडली जाती है और वो रो रहे होते हैं and she excitedly just go and cry, क्योंकि बहुत दिनों के बाद में भी वो मिल रही होगी, लेकिन उनके फादर का रिएक्शन कुछ श्योर नहीं था, ठीक है, रिएक्शन सेम नहीं था जैसा रहना चाहिए था एक हैप्पीली अगर वो मिलते उससे तो। Everything seems so strange. Her father didn't raise his head. He averted his gaze, tear-eyed, teary-eyed with shame and weakness that didn't permit him to stand up for his daughter. His land was with the moneylender, and if ousted from the community, he did not know where his next meal would come from. देखो तो सब कुछ एकदम स्ट्रेंज दिख रहा था। जो उसके पिता थे, ठीक है, वो अपना सर नहीं उठाते, ठीक है, बहुत शेमली थे, बहुत शेम फील कर रहे थे वो अपनी कि ही एवर्टेड, यानी कि वो बहुत वहाँ से मुड़ जाते हैं, ठीक है, वो अपने से उधर इधर से उधर कर लेते हैं, क्योंकि उन वो नहीं चाहते थे कि अपनी बेटी को इस वे में वो देखे रोते हुए अपने टेरी आइड में एकदम आंसू बहता हुआ आँख, और उसको वो नहीं देखे, ठीक है, मतलब कि क्योंकि इतने शेम और वीकनेस फील कर रहे थे कि वो अपनी बेटी के लिए स्टैंड नहीं ले सकते, ठीक है, अपनी बेटी को वो बचा नहीं सकते, क्योंकि is his land was with the money lender and if he ousted from the community he didn't know where his next meal meal will come from. तो जो उनका ज़मीन था, मतलब कि मनी लेंडर मतलब कह सकते हैं जिनको आप ज़मीन देते हो, ठीक है, उसके बाद उससे आप पैसा ले लेते हो एंड वही अपना घर खर्चा चलाते हो। तो कुछ दिन तो अगर वो क्या करते, अगर वो Brinda का साथ देते, ठीक है, विलेजेस लोगों की बात नहीं मानते, देन वो आउटस्टेट यानी कि कह सकते हैं उनको उनकी कम्युनिटी से बाहर निकाल दिया जाता। तो बिकॉज ऑफ दैट उनको पता नहीं कि अगला खाना अगला मील कहाँ से आएगा फिर, ठीक है ना। तो he had a wife Jhulan and Nitra still. तो यहाँ पे थोड़ी गलती की गई, यहाँ पे दो, यहाँ पे ही हैव रिटन दैट उसके पास मतलब कि मलाया का, मलाया की एक वाइफ थी जिनका नाम झूलन था, एंड उसके बाद एक नेत्रा दिया गया, यही कैरेक्टर है जिनका कोई काम का रोल नहीं दिखाया गया है हमारे पूरी स्टोरी में। Next, She came down on her knees and put her arms around neck. You know, Baba, there was flood and water everywhere. तो जो Brinda होती है वो क्या करती है, पैरों पर वो पैरों के बल बैठ जाती है, ठीक है, एंड अपने आर्म्स जो होते हैं वो अपने फादर के नेक में ऐसे ऐसे ही होता है ना कि ऐसे गले देते हैं पीछे से वैसे कर देती है। एंड वो कहते हैं कि आपको पता है बाबा कि वहाँ पर ना एकदम फ्लड था, यानी कि पूरा एकदम हर जगह क्या था, बाढ़ आ चुका था एंड हर जगह पानी ही पानी था। And I, he didn't respond. She moved away to look at him. He burst into tears of shame and remorse. His mouth twitching with agony, he looked at his daughter and brought his hands together in forgiveness, shaking his head helplessly. The social stigma that had blighted her for life did not permit him to take her back. Okay, तो उसके जो फादर होते हैं वो रिस्पॉन्ड नहीं करते उसकी बातों पे, कुछ कहते नहीं है। तो she moved away to look at him, तो क्या करती है वो आगे से जाके देखती है अपने पिता को, तो वो देखती है कि वो एकदम ही burst into tears of shame, यानी कि वो शर्मिंदगी की वजह से वो रो रहे थे। एंड रिमोर्स मतलब कि बहुत गिल्टी फीलिंग था उनके अंदर, ठीक है। एंड कभी कभी हम लोग बहुत ज़्यादा रो रहे होते हैं ना, तो हम लोग के जो माउथ होता है यहाँ पर वो एकदम क्या होता है, मसल्स जो होते हैं वो मूव करने लगते हैं। क्यों? बिकॉज ऑफ पेन, जो हम लोग इतना रो रहे होते हैं, because of that. So he looked at his daughter and brought him his hand together. Okay, तो वो अपनी बेटी को देखते हैं एंड अपने हाथों को ऐसे क्या करते हैं, उससे माफ़ी मांग रहे होते हैं। Forgiveness, shaking his head helplessly. The social stigma had that had blighted her for life did not permit him to take her back. मतलब कि इतने शेम की वजह से जितना, जितना, जितना एक्सपीरियंस किया है ना, इतना लोगों ने जज किया है Brinda को, ठीक है, तो उसी की वजह से वो क्या करते हैं, वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते, अपने लाइफ में फिर वापस नहीं ला पाएंगे, ठीक है, क्योंकि बिकॉज ऑफ लोगों ने उसको इतना बुरा भला कहा है, उसको बैड वुमेन समझा है, ठीक है, because of that she had become a bad woman. Bride revered and celebrated till a few days ago was today an outcast. तो वो एक बैड वुमेन बन चुकी थी, मतलब कह सकते हैं कि उसको अनलकी माना जा रहा था। देखो मैं यहाँ पर एक्चुअली प्रिटी श्योर एक्सप्लेन नहीं किया गया है, लेकिन बिकॉज ऑफ दैट क्या हुआ था, जब शी बिकम, जो छोटी सी बच्ची थी, अगर ये वीडियो बन चुकी थी, विधवा बन चुकी थी, बिकॉज ऑफ दैट इसके विलेज में फ्लड आ गया था, यानी कि, अ, कह सकते बाढ़ आ गया था। बिकॉज ऑफ दैट जितने भी विलेज के लोग थे उनका सारा फसल ख़राब हो गया था। तो because of that their understanding, because of this widow girl सब कुछ बर्बाद हो गया। इसलिए ये लोग चाहते थे विलेज के जितने भी लोग थे वो इस Brinda को, इस लड़के को विलेज के बाहर चाहते थे, यानी कि उसको बाहर कहीं रखना चाहते थे, क्योंकि अगर विलेज में रखते तो और सारा गलत चीज़ विलेज के साथ होता। तो because of that इसी वजह से ये सब चीज़ें ये लोग विलेज वाले लोग इसको बैड ओमन समझ रहे थे। यही वो ब्राइड है, यानी कि यही जो दुल्हन है जो कुछ कुछ दिन पहले उसको लोग सेलिब्रेट कर रहे थे इसकी शादी को, एंड आज इसको ये आउटकास्ट समझ रहे हैं। आउटकास्ट मतलब कि एक पर्सन जो एक्सेप्ट नहीं कर सकते लोग उसको, ठीक है ना।
Confused Brinda looked at him, wondering where the rest of the family was. She looked over her father's shoulder towards her hut. Suddenly her eyes caught a pair of hands pulling aside a sliver of thatch. A pair of eyes or several perhaps appeared in the silt, mute specters of her exile. She heard a loud wail, perhaps her mother's voice, and then more loud voices, maybe arguments she couldn't tell. जो जो Brinda होती है बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होती है, तो अपने पिता की ओर देखते हुए सोच रही होती है कि जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं और भी जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं वो सब कहाँ होंगे, मतलब वो किधर होंगे। तो वो क्या करती है, अपने फादर्स के शोल्डर के पास देखती है जहाँ पर हट होता है, जहाँ पर वो झोपड़ी बना रहता है ना, तो सडनली उसके आईज़ ना एक तरफ चले जाते हैं, ठीक है। वो होता है ना कि आप किसी चीज़ को देख रहे हो, अचानक कोई मूवमेंट आप देखते हो तो आपके आईज़ उस मूवमेंट की तरफ मुड़ जाते हैं। तो वैसे ही Brinda क्या कर रही होती है, अपने फादर के शोल्डर को देख रही होती है हट के पास। सडनली वो एक मूवमेंट देखती है कि कोई क्या कर रहा है, जो झोपड़ी का आपने अपर पार्ट देखा होगा जो ड्राई ग्रासेस से बने होते हैं, यानी कि यानी कि जो जो सूखे सूखे जो पत्ते होते हैं ना उनसे बनी रहती है। तो वहाँ पर वो देख रही होती है कि सूखे सूखे पत्ते को कोई हटा कर उसको देख रहा है, ठीक है। जो सूखे सूखे जो पत्ते हैं ऊपर के रूफ के, उसको कोई हटा कर बाहर देखने की कोशिश कर रहा है। तो वहाँ पर वो देखती है अ पेयर ऑफ आइस, दो आँखें देखती है और सेवरल और भी देखती है, ठीक है। Perhaps appear in the silt mute spectres of her exile. But यहाँ पर ये मेंशन नहीं किया गया है कि जो पेयर ऑफ आइज़ है वो उसकी माँ देख रही है या फिर विलेजर्स। तो यहाँ पर मैं क्लियर कर देती हूँ, ये उसकी माँ नहीं बल्कि जितने भी विलेज के लोग होते हैं ना वो देख रहे होते हैं उसको, ठीक है, उसकी मम्मी नहीं देख रही होती है। उसके बाद she heard a loud wail, perhaps her mother's voices and then more loud voices, maybe arguments. तो जब वो अपनी जो पेयर ऑफ आइज़ को कॉट करती है, और भी बहुत सारे आइज़ होंगे, मतलब बहुत से लोग देख रहे होंगे उस घर के अंदर से, अपने घर के अंदर से, ठीक है। तो appear in the silt mute spectres of her exile. Mute spectre मतलब कि वो एकदम चुपचाप उसको इस गांव से निकलते हुए देख रहे हैं, मतलब कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ चुपचाप उसको देख रहे हैं, ठीक है, ओके। तो उसके बाद वो एक लाउड वेल, वेल मतलब मैं पता मतलब एक रोते हुए लोग, लोग बहुत जो रोते हैं, तो एक किसी इंसान को वो एक बहुत लाउड वॉइस में रोते हुए सुनती है। परहैप्स मे बी उसके मदर की वॉइसेस होंगी, ठीक है, मतलब उसकी जो माँ है उसकी आवाज़ होगी। एंड then उसका फिर और बहुत लाउड वॉइसेस सुनती है, और बहुत लाउड आवाज़ें सुनती है वो। मे बी आर्ग्यूमेंट्स, कोई कोई आर्ग्यू कर रहा होगा, लड़ रहा होगा। She couldn't tell, वो नहीं बता सकती एग्जैक्ट क्या हो रहा होगा। She turned back to the silent crowd and saw only the lower heads of the village folk waiting for her to retrace her steps.
तो जब वो अपने जब जहाँ पर वो क्राउड होते हैं, जहाँ पर जो भीड़ भाड़ होते हैं ना विलेजर्स लोगों के, वो एकदम पूरा साइलेंट हो चुका तो उधर उस तरफ वो मुड़ती है तो देखती कि सबका जो सर है वो नीचे की तरफ है, मतलब कि नीचे फ्लोर की तरफ सब देख रहे हैं, ठीक है। कि नहीं कि मतलब किसी के लोगों के पास हिम्मत नहीं है कि वो Brinda की आंखों में देख सके, ठीक है ना। Of the village folk waiting for her to retrace her steps. तो जितने भी विलेज के लोग हैं वो वेट कर रहे हैं कि जहाँ से ही Brinda आई है वापस वहाँ वो चली जाए, ठीक है ना। वो इस विलेज में उसको रहने नहीं देंगे, इसलिए वो सोच रहे कि जल्द से जल्द Brinda यहाँ से चली जाए। रिट्रेस यानी कि फिर से वापस जिस जगह से वो आई है उस जगह वो वापस चली जाए। As soon as she left, the easier for them to exonerate themselves of the crime they had committed. She bit her lip in confusion. तो जितना जल्दी Brinda इस विलेज से बाहर चली जाएगी उतना जल्दी उन वो लोग के पास ईजी हो जाएगा, मतलब कि वो लोग अपने आप को एक्सोनरेट कर पाएंगे, मतलब अपने जितना भी उन्होंने गलत काम किया है ना, जितना भी उन्होंने क्राइम को कमिट किया, उनको जल्द से जल्द वो लोग क्या कर सके, उस गिल्ट को हटा सके अपने आप से। मतलब कि एज एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ तो मे बी एग्जाम्पल लेते थे, जैसे कि कोई एक आदमी एक वैल्यूबल चीज़ को चोरी करता है, एक एक्सपेंसिव चीज़ को, एक एक्सपेंसिव नेकलेस को चोरी करता है, ठीक है। तो एक्चुअली जितने भी लोग होते हैं, पुलिस वगैरह होते हैं, उसको पकड़ लेते हैं, ओके। एंड then बाद में पता चलता है कि वो एक्चुअली जो थीफ वो लोग समझ रहे थे वो एक्चुअली वो थीफ नहीं है, ओके। तो यहाँ पर उसको गलत साबित कर दे, कोई और थीफ होगा, ठीक है। तो वो लोग अपनी गलती को, जितने पुलिस लोग हैं उनको अपनी गलती को क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, हाँ कि गलती हो गई थी कि मैंने तुम्हें थीफ समझकर, चोर समझकर पकड़ लिया था। तो उनके अंदर एक गिल्ट फीलिंग होगी ना कि मैंने गलत पकड़ लिया, गलत चोर को पकड़ लिया, बेकार में बहुत अच्छा इंसान था, मैंने उसको गलत काम के लिए रख लिया, मतलब कि उसको गलत काम के लिए मैंने पकड़ लिया जो उसने किया भी नहीं है। तो इसी तरीके से जो विलेजर्स लोग हैं उनके अंदर गिल्ट है कि वो कुछ गलत कर रहे हैं, लेकिन उनके माइंड जो है ना, ठीक है, उनके माइंड को वो माइंड जो है वही सोच रहा है कि जितने भी बुरी चीज़ें हो रही है विलेज के साथ, ये सब Brinda विधवा इस वजह से हो रही हैं, ठीक है। इसी वजह से वो, वो लोगों को, वो लोगों के दिल में पता है कि वो लोग गलत काम कर रहे हैं, they know that they themselves of them they had committed, जो क्राइम उन्होंने कमिट किया है, लेकिन तब भी वो लोग स्टिल Brinda को क्या कर रहे हैं, छोड़ नहीं रहे, ठीक है। वो लोग स्टिल उसको क्या कर रहे हैं, इस वजह से निकालना चाहते हैं। She bit her lips in confusion. तो कन्फ्यूजन के कारण वो Brinda अपने लिप्स को बाइट कर रही होती है। She looked up at Bibhuti for explanation. His eyes were burning with rage. He darted across the space and lunged at Malaya, rudely pulling him up. He took him aside, fingers stinging into Malaya's flesh as he shook him. She is your da- daughter, Malaya. She is just a child. It is not her fault. He hissed. Malaya's eyes were glued to the ground.
सो, जब Brinda विभूति को देखती है तो वो देखती है कि विभूति को एक्सप्लेनेशन के लिए मतलब कि वो उस बात को जानने के लिए जब वो विभूति की तरफ देखती है Brinda तो वो देखती है कि जो विभूति उनके आईज़ मतलब कि गुस्से से बहुत लाल हो चुके थे। होता है ना कि एक बार आपने देखा होगा कि कुछ एनिमेशन कार्टून्स में कि जो लोग बहुत गुस्से हो जाते हैं उनके आईज़ से आग निकलने लगते हैं, वैसे ही वहाँ पर Brinda विभूति की आंखों में देख रही होती है। तो एट that point वो सोच रही होती है एक्सप्लेनेशन के लिए, लेकिन वो जब देखती है कि जो विभूति है वो ऑलरेडी बहुत गुस्से में है, ठीक है। He darted across the space and leaned at Malaya. तो जहाँ पर विभूति जो है वो जहाँ पर मलाया होता है वहाँ पर वो चला जाता है एंड ल्यूंज मतलब कि कह सकते हैं कि बहुत जल्दी से क्विकली वो जाता है मलाया के पास एंड रूडली क्या करता है उसको खींचता है। ही टुक हिम असाइड यानी कि उसको साइड में ले जाता है। Fingers digging into Malaya's flesh he shook him. तो fingers digging into Malaya's reality में वो उसको फिजिकली उसके मतलब फिंगर्स को नहीं उसके फ्लैश में लगा रहा था, यानी कि वहाँ पर सिर्फ ऐसे एक्सप्लेन कर रहा है कि इस तरीके से मतलब कि जो मलाया के मतलब कि जो विभूति के अंदर जितना भी गुस्सा था ना उस तरीके से था कि वो क्या करता, जो मलाया है उसके जो फ्लैश में अपने फिंगर्स घुसा देता, अगर मतलब उसके अंदर एक में इतना ज़्यादा गुस्सा है मलाया के लिए। She is your daughter Malaya, she is just a child, it's not her fault. वो कहता है कि ये तुम्हारी बेटी है, she is your daughter and Malaya वो एक सिर्फ एक बच्ची है, ठीक है ना, उसकी, उसकी, उसकी कोई गलती नहीं है। ही हिस्ड, हिस्ड मतलब ना कि वो गुस्से में बहुत कहता है, ठीक है ना, बहुत गुस्से में ही just. Malaya's eyes were glued to the ground. जो मलाया होता है उसके जो आईज होते हैं वो ग्राउंड की तरफ ही ग्लू हो गए थे, एकदम चिपक गए थे, वो ऊपर देख ही नहीं रहा था, किसी से नज़रों मिला ही नहीं रहा था वो। He started weeping uncontrollably. He had no answer. A shake of his head clearly alluded at his desperation and worse still, lack of courage. He was up against the staunch traditions, and there wasn't a worse enemy in a society that was dictated by it. Shame on you, Malaya. You are her father. Had I been in your place, I would have been the first one to come to my daughter's rescue. तो वहाँ पर जो मलाया होता है वो बहुत रोने लगता है ना, मतलब कि बहुत रो रहा होता है वहाँ पे। ही स्टार्ट वीपिंग एंड वो रुक ही नहीं रहा होता है, वो रो, रोते हुए वो रो ही रहा है, ठीक है। He was not stopping. तो उसके पास कोई आंसर ही नहीं था मलाया के पास, ठीक है ना। A shake of his head clearly allude, तो वो अपने सर को इस तरीके से हिलाता है, मतलब एल्यूड एक हिंट देता है कि वो बहुत तकलीफ़ में मतलब डिस्परेशन में है, बहुत वर्स्ट स्टिल में है desperation okay and lack of courage उसके अंदर करेज नहीं है कि वो अपनी बेटी के लिए उठ सके, ठीक है ना? He was up against the staunch traditions
And there wasn't a worse enemy in a society that was dictated by it. Shame on you, Malaya, you are her father. Had I been in your place, I would have been the first one to come to my daughter's rescue. तो यहाँ पर जो मलाया वो कहते हैं कि मैं भी इस स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग ट्रेडिशन के खिलाफ़ हूँ, लेकिन अगर मैं इन लोगों के खिलाफ़ चाहूँगा if I am going to save my daughter then probably जितने भी विलेज के लोग हैं, मुझे क्या करेंगे? आउटकास्ट या कह सकते हैं, बाहर निकाल देंगे विलेज से। And first of all as we know कि जो मलाया का जो ज़मीन है ऑलरेडी वो मनी लेंडर के पास है, ठीक है ना? तो इसलिए अगर वो अपनी बेटी का साथ देगा तो उसके विलेज के लोग जितने भी है, उसको विलेज से निकाल देंगे। That's why he was not supporting her daughter next shame on you Malaya you are father had I been in your place I will have been the first one to come to my daughter's rescue तो कहते हैं कि तुम्हें शर्म करनी चाहिए मलाया कि तुम उसके पिता हो तभी तुम अपनी बेटी का साथ नहीं दे रहे। अगर मैं तुम्हारे प्लेस में होता then I will have been the first one मतलब कि सबसे पहले मैं ही आकर अपनी बेटी को बचाता, इस जितने भी विलेज के लोग हैं, उन लोगों से बचाता। Malaya did not bother to fumble, uh, fumble with an explanation. He will be ostracized from the community if he dared to go against his diktat. The crops had failed again this year. His land was gone. The Pradhan had lent him money for the next harvest. He was caught in a nutcracker of borrowing year after year. तो मलाया को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता उस एक्सप्लेनेशन से जितना भी अभी मलाया ने उसको कहा। आई I mean mean, जितना भी अभी विभूति ने मलाया से कहा। तो he will be आउटक्राइज मतलब कि उसको क्या कर दिया जाएगा? उसकी कम्युनिटी से उसको निकाल दिया जाएगा। अगर वो अगेंस्ट जाएगा इनके डिसीजन से अगेंस्ट जाएगा जो भी डिसीज़न विलेज वाले ने लिया है Brinda के लिए अगर वो उसके अगेंस्ट जाता मलाया तो उसको विलेज के लोग निकाल देते उसके फैमिली को ठीक है ना? The crops had failed again this year this land was gone his land was gone तो जो क्रॉप्स थे जितनी भी उन्होंने उगाए थे क्रॉप्स वगैरह ठीक है सब्जियाँ फल जितने भी होते हैं ना खेती बाड़ी सब उसका ख़त्म हो गया था इस साल कुछ नहीं उगा था। एंड उसका जो ज़मीन था वो भी जा चुका था as we know money lender के पास है ठीक है। जब प्रधान had lent him money for the next harvest जो प्रधान थे विलेज के उन्होंने कुछ पैसे दिए थे नेक्स्ट हार्वेस्ट के लिए तो वो भी क्या हो गया he was caught in a nut cracker of borrowing year after year तब भी वो फंस चुका था कि हर साल उसको पैसे लेने ही पड़ रहे थे वो लौटा नहीं रहा था हर साल पैसे लेते जा रहा था प्रधान से। Vibhuti turned to the village headman. There is no need to be so sanctimonious in the name of myths and rituals. This is a child in front of you. Please have mercy on her. He pleaded and kept his hand on Brinda's head to draw the sympathy. He had never ever had to bend in this way before anyone. He had to dig deep into his patience and put aside his ego to beg for a little consideration. तो विलेज जो विभूति है वो विलेज हेडमैन के ओर मुड़ते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर इतना भी आपको कोई ज़रूरत नहीं कि आप इतने स्कैंटिमीनियस हो जाए इतना ज़्यादा आप अपने रिलीजन के अंदर चले जाए मतलब कि कह सकते हैं आप इतना रिचुअल्स और मिथ्स के कारण आप इतना ज़्यादा भूल चुके हैं कि आप रियलिटी को देख ही नहीं रहे। मतलब कि होता है ना कि कुछ लोग होते हैं
जो अपने मीथ्स रिचुअल्स वगैरह में बहुत ज़्यादा घुस जाते हैं, बहुत डीप हो जाते हैं उसमें, मतलब कि सब कुछ मीथ्स और रिचुअल्स को वो लोग बिलीव करने लग जाते हैं। जैसे कि होता है अलग अलग चीज़, जैसे कि मीथ्स हो गए, जैसे कि अभी यहाँ पर जो हेडमैन कर रहे कि अगर हम लोग और Brinda को अपने विलेज में रखेंगे तो और भी बहुत सारे नुकसान होने वाले हैं हमारे विलेज को, इस वजह से वो Brinda को इस विलेज से निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आप इतना मतलब कि आप रियलिटी में इतना घुस चुके हैं मीथ्स और रिचुअल्स में कि आप रियलिटी देख ही नहीं रहे हो, आप Brinda को देख ही नहीं रहे कि Brinda एक छोटी सी बच्ची, उसकी क्या गलती होगी इस फ्लड के, मतलब कि जितना भी बाढ़ वगैरह तूफान वगैरह आया उसमें ये छोटी सी बच्ची का क्या है, कुछ भी नहीं है, ऑब्वियसली ये कोइंसिडेंस होगा कि तब भी ये विलेज वाले लोग नहीं मान रहे थे ना, वो लोग चाह रहे थे कि Brinda को यहाँ से भेज दिया जाए। तो that's why वो विभूति जो है वो कहना चाहते हैं कि इतना भी आपको नहीं जाना चाहिए मीथ्स और रिचुअल्स के अंदर कि आप रियलिटी को भूल जाओ, ठीक है। This is a child in front of you, please have mercy on her, he pleaded and kept his hand on Brinda's head to draw their sympathy. तो जो विभूति वो कहते हैं कि आपके सामने एक छोटी सी बच्ची है तो प्लीज़ उसके ऊपर आप थोड़ा सा दया कीजिए, मर्सी कीजिए। He pleaded and kept his hand on Brinda's head, तो वो अपने हाथ को क्या करते, वो प्लीडेड मतलब कि सबसे पहले तो वो उनको रिक्वेस्ट करते हैं एंड वो अपने हैंड को Brinda's के हेड के ऊपर रख देते हैं, अपने हाथ को, ठीक है ना, तो उससे कुछ वो सिंपैथी ड्रॉ कर सके, यानी कि लोग उनके, अ, सिचुएशन को, प्रॉब्लम्स को समझ सके। बट वो इस तरीके से he had never had to bend in this way before anyone, यानी कि इससे पहले कभी भी उन्होंने किसी के सामने भी इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट नहीं किया जो वो आज कर रहे हैं Brinda के लिए। He had to dig deep into his patience and put aside his ego to beg for a little consideration. तो वो अपने पेशेंस के अंदर इतना ज़्यादा घुस के इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रहे थे, और जो जितने भी विलेज के लोग होते हैं ना, अपनी ईगो को हटा कर, अपनी ईगो को साइड कर कर वो एक छोटी सी कंसिडरेशन के बारे में रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप थोड़े कुछ देर और सोचिए और उसके बाद अपना डिसीज़न लीजिए। बट ऑलरेडी डिसीज़न जा चुका था, लेकिन यहाँ पे जो विभूति है वो चाह रहे थे कि अपने डिसीज़न को आप चेंज कर दीजिए, ठीक है। He was trying to beg for a little consideration कि आप थोड़ा सा सोचिए और उसके बाद अपने डिसीजन को चेंज कर दीजिए, क्योंकि वो एक छोटी सी बच्ची है। The oldest man looked at him with a stoic determination. She is a bad omen, a shubh lakshana. She has brought a misery upon a burgeoning, flourishing village. The oldest man looked at him with a stoic determination. मतलब कि जो ओल्डेस्ट मैन थे जिस विलेज के, उस विलेज के, वो एकदम स्टोइक डिटर्मिनेशन से देख रहे होते, मतलब कि उनको इवन कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता। जो विभूति ने अभी इतना एक्सप्लेन किया, कहा कि मीथ्स और रिचुअल्स के अंदर आपको नहीं जाना चाहिए, इतना डीप भी नहीं होना चाहिए कि आप रियलिटी को भूल जाओ, लेकिन तब भी उस ओल्डेस्ट मैन को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता विभूति के एक्सप्लेनेशन से। She is a bad omen, वो कहते हैं कि ये बैड ओमेन है।
मतलब कि ये अनलकी है और मतलब कि ये बैड लक है हमारे लिए एंड इवन फ्यूचर में कुछ नेगेटिव चीज़ें हो सकती है बैड ओमन के कारण। So that why he was saying कि ये एक बैड ओमन है एंड हमें उसको नहीं रखना चाहिए विलेज में, यानी कि अशुभ लक्षण। She has brought misery upon a burgeoning flourishing village. So जो Brinda है उसने मिसरी मतलब कि हमारे जो ग्रोइंग विलेज, जो विलेज बहुत सक्सेसली अच्छे से था, जो विलेज ऑलरेडी हैप्पीनेस में था, ठीक है, उस विलेज को Brinda ने ख़राब कर दिया, एक मिसफॉर्चून बना दिया कि सब लोग अनहैप्पी अनहैप्पीनेस देखने लग गए, ठीक है ना, डिस्ट्रेस हो गए, सब स्ट्रेस लेने लग गए। मतलब कि एक बार में वो कह रहे थे कि जब से Brinda Widow बन गई है तब से हमारे विलेज में बहुत अशुभ चीज़ें हो रही हैं जो इस Brinda की वजह से हो रही हैं। Moreover Bibhuti da our village as well as yours. तो फिर कहते हैं कि वो सब के बाद जब तुम्हें पता है विभूति दा कि तुम हमारे विलेज के ही हो, एज वेल एज जैसे कि our village as well as मतलब कि हमारा जो विलेज है वो तुम्हारा ही है। If you care to remember has followed this tradition of sending them away to expiate for their sins. तो यहाँ पर जो ओल्ड मैन है वो कहते हैं कि तुम्हें तो पता होगा कि हम लोग इस ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं कि हम उस आदमी, उस इंसान को क्या करें, भेज दे बाहर, क्योंकि वो अपने सिंस के लिए एक्सपाइट हो रहा है, क्योंकि उसने क्या किया, अब उसके मिस्टेक्स के लिए, उसके सिंस के लिए हम लोग अलग जगह उसको भेज रहे हैं, उसके मतलब कि एक ट्रेडिशन है जो हम लोग फॉलो कर रहे हैं। ही ट्राई टू एक्सप्लेन, ये विलेज मैन उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा था। You are a patriarch, you should know, मतलब कि तुम भी एक सीनियर पर्सन हो, तुम्हें ये पता रहना चाहिए। Vibhuti balked at his well meaning logic. He tried again. She is not bad omen. अरे she is just a child. She has not brought this ghurni upon us. तो यहाँ पर जो विभूति है, जितने भी अभी बड़े मैन ने, जो अभी ओल्ड एज के जो मैन थे, जो इनको ट्राई कर रहे थे एक्सप्लेन करने की विभूति से, वो उनकी बात नहीं सुनते। विभूति उन लोगों की एक्सप्लेनेशन को नहीं सुनते एंड वो क्या करते हैं, वो कहते हैं कि वो फिर से अगेन ट्राई करते हैं कि वो समझा सके विलेज के लोगों को कि she is not bad omen, वो एक बैड ओमन नहीं है, वो एक अनफॉर्चुनेट लड़की नहीं है, वो कुछ हमारे विलेज के ऊपर नहीं लाई है, ठीक है ना। मतलब कि लोग उसको अनकस उसको बैड ओमन समझ रहे थे, अनलकी समझ रहे थे, तो वो एक्सप्लेन करे कि नहीं, वो बैड ओमन नहीं है, वो अनलकी नहीं है हमारे विलेज के लिए। अरे she is just a child, अरे वो एक छोटी सी बच्ची ही है। She has not brought this ghurni upon us, उसने इस घूर्नी, घूर्नी मतलब कि टोर्नेडो या फिर बाढ़ जो होता है ना, वो हमारे ऊपर नहीं लाया है, ठीक है ना, वो अपने आप आया है। And it's a damn river, and वो रिवर, ठीक है ना, इट्स द डैम रिवर, वो रिवर की वजह से हुआ है। एंड व्हाट ट्रेडिशन, एंड तुम कौन से बिलीफ और कस्टम की बात कर रहे हैं। You will go on worship the same river, immerse idols in the same water that have swallowed the entire village. तो वो कहते हैं कि कि तुम लोग उसी सेम रिवर को वर्कशिप कर रहे हो जिसमें हम लोग अपने आइडल्स को क्या करते हैं इमर्स करते हैं, यानी कि इमर्स मतलब जो होता है अपने आइडल्स को उसी पानी में हम लोग छोड़ देते हैं, ठीक है। And that has swallowed the entire village, जिस जहाँ पर हम लोग अपने आइडल्स को पानी के अंदर छोड़ देते हैं, वहाँ पर हम लोग उस रिवर को रिवर को वर्कशिप करते हैं, तुम उसी रिवर ने हमारे पूरे इंटायर को सॉलो कर लिया, यानी कि खा लिया। एंड दिस चाइल्ड, एंड इस बच्ची को भी, she is a bad omen, तो अब भी तुम इस लड़की को एक बैड वुमन, अनलकी लड़की समझ रहे हो। Suddenly she is a burden to endure, हाँ। एंड वो कहते हैं कि सडनली वो तुम्हारे लिए एक बोझ बन गई ना, ठीक है। All this is pointless Bibhuti da, she can't stay here. The old man's words has slipped into the tyrannical tongue. There was no mistaking the finality of the authority ringing through his words. Vibhuti was enraged. He spat on the ground next to the man's feet. And I am not going to leave her here either. Monsters,
he shouted. So जो यहाँ पर विलेज मैन है वो कहते हैं कि ये सब कुछ पॉइंटलेस है, सब कुछ यूजलेस है जो तुमने अभी बोला। वो इस लड़की, मतलब वो जो लड़की है इस विलेज में नहीं रह सकती। जो ओल्ड मैन के वर्ड्स थे वो कुछ इस तरीके से उन्होंने बोला था कि मतलब कि इस तरीके से जैसे कि सबको लग जाए कि वो एकदम फाइनल और क्लियर कर रहे हैं कि वो लड़की इस जगह पर, इस विलेज में नहीं रह सकती, ठीक है। There was no mistake in the finality of the authority ringing through his words, यानी कि अब इस तरीके से उन्होंने बोला कि अब कोई भी उस डिसीज़न को चेंज नहीं कर सकता। जो विभूति थे वो कुछ इस तरीके से इंग्रेज यानी कि बहुत गुस्से से हो गए, गुस्से से हो गए थे ना। तो he spat on the ground next to the man feets, जहाँ पर वो मैन का जो मैन थे, वो जो विलेज मैन थे, वो जहाँ पर बैठे थे उनके पैर के साइड में ही, नेक्स्ट उन्हीं के साइड में ही वो ग्राउंड पर बैठ के, ज़मीन पर बैठ कर कहते हैं कि and I am not going to leave her here either monsters, he shouted. तो वो कहते हैं कि मैं भी, भी मैं भी मतलब विभूति जो होते हैं वो कहते हैं कि मैं भी Brinda को इस जगह पर नहीं छोड़ूँगा अकेले, ठीक है ना। मतलब कि मतलब उस तरीके से कह रहे हैं कि मैं भी यहाँ पर Brinda को नहीं छोड़ूँगा। मॉन्स्टर्स ही शाउटेड, वो कहते हैं कि मॉन्स्टर्स हो तुम लोग, ठीक है ना, मॉन्स्टर्स ही शाउटेड, ज़ोर से वो चिल्ला के बोलते हैं।
The headman's eye widened with disbelief and anger at Bibhuti's accusation. How could this man from another village disparage him in front of his own people? तो यहाँ पे जो हेडमैन को जब विभूति ने रिप्लाई दिया, कहा जब उन्होंने इस तरीके से बताया, ठीक है ना, तो उस वजह से वो जो हेडमैन है वो बहुत गुस्से में आ गए, ठीक है ना। वो मतलब कि इस तरीके से उनके आईज एकदम वाइंड हो गए थे, एकदम डिसबिलीव, उनको बहुत गुस्सा आ रहा था, ठीक है ना। तो वो कहते हैं कि वो विभूति के एक्यूजेशन के, विभूति के रिप्लाई में वो बहुत एंगरली, बहुत गुस्से से वो कहते हैं कि how could this man from another village, यानी कि जो आदमी है दूसरे विलेज से बिलोंग करता है, वो मुझे मतलब मेरे बारे में इंसल्ट कर रहा है, वो भी मेरे लोगों के सामने, ठीक है, वो गुस्से से इस तरीके से वो बोलते हैं।
Malaya was startled at this display of insolence on Bibhuti's part. He stood stiffly, nervously taking in the inimical exchange between the two men. He would be censured for it months to come, right to his face and worse still behind his back. So यहाँ पर जो Brinda के फादर है, मतलब कि जो मलाया है, वो भी बहुत शौक हो गए थे कि किस तरीके से इम्पोलाइट वर्ड, मतलब इम्पोलाइट वे में जो विभूति है वो बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पर मलाया एकदम स्टिफली एकदम खड़े हो गए थे, ठीक है, वो कुछ बोल नहीं रहे थे एंड वो भी टेंस और एंशियस फील कर रहे थे क्योंकि वो देख रहे थे किस तरीके से अनफ्रेंडली एक्सचेंज हो रहा है विभूति और विलेज लीडर के बीच में, किस तरीके से लड़ाई हो रही है बातों पे बात। तो मलाया को पता था, उनको पता था कि वो भी क्रिटिसाइज़ होंगे, ठीक है ना, वो जो लोग हैं उनको स्कोल्ड करेंगे, उनको डांटेंगे उनके पीठ पीछे, ठीक है ना, both openly and behind his back, यानी कि एक तो खुले में बोलेंगे उनके सामने और एक बार तो उनके पीठ पीछे बोलेंगे, क्योंकि जिस आर्ग्यूमेंट में अभी जितना भी विभूति ने और उन जो हेड लीडर है उनके बीच में जो बात हुई है ना, वो दोनों कहीं ना कहीं से मलाया को लोग उसको क्रिटिसाइज़ करेंगे इस बात पर, तो उनको वो पता था, इसलिए वो भी बहुत टेंस और एंशियस फील कर रहे थे। I too have no intention of leaving this innocent child among such an insane and spineless tribe, Bibhuti shouted back in banal disdain at the villagers cruelly. First of all देखो, जहाँ पर विभूति है वो भी कह रहे होते कि मुझे मेरा भी कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि मैं मतलब कि इस इनोसेंट एकदम मासूम बच्ची को, छोटी सी बच्ची को तुम लोगों के बीच, यानी कि तुम पागलों के बीच में छोड़ के जाने वाला हो, ठीक है। तो इस तरीके से एकदम शाउट करके वो जितने विलेज के लोग होते हैं ना उनको वो कहते हैं, एकदम कुरेंटली कहते हैं कि मेरा भी कोई इंटेंशन नहीं कि मैं उस मासूम बच्ची को तुम पागलों के बीच रहने दूँ। He picked up Brinda and walked away as hundreds of silent heads turned to see the gaunt man and his frail companion. First of all, वो क्या करते हैं, Brinda को वो उठाते हैं एंड वहाँ से वो निकलने लगते हैं, ठीक है। तो जितने भी हंड, जितने मतलब कि जितने भी विलेज के लोग थे वो एकदम साइलेंटली देख रहे थे, वैसे कह रहे थे कि हंड्रेड्स ऑफ साइलेंट हेड्स, यानी कि जितने भी सौ हेड्स थे, ज़रूरी नहीं कि हंड्रेड ही हो, लेकिन इस तरीके से वो डिस्क्राइब कर रहे हैं कि जितने भी विलेज के लोग थे वहाँ पर सब कुछ जमा हो चुके थे, एकदम साइलेंटली वो एक, एक गॉन्ट मैन, मतलब हो गया एक थिन मैन को और उसकी फ्रेल कंपेनियन, यानी कि फ्रेल कंपेनियन यहाँ पे रिफेयर हुआ है Brinda को, ठीक है। वो दोनों क्या कर रहे थे, गुजर रहे थे, दोनों जा रहे थे यहाँ से, ठीक है। वो लोग देख रहे थे इन दोनों को जाते हुए। Still weeping, still pleading to be left behind with a family, ignorant that her request were hopeless prayers. उसकी जो फैमिली थी स्टिल वो प्लीड कर रहे थे, मतलब कि बोल रहे थे कि प्लीज़ Brinda को मत ले जाओ। वो लोग चिल्ला रहे थे, चिल्ला नहीं रहे थे, मतलब कि इस तरीके से वो लोग बोल रहे थे, रो रहे थे कि प्लीड कर रहे थे, मतलब उनको उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि प्लीज़ Brinda को मत ले जाओ, ठीक है, उसकी फैमिली उससे मत छीनो, ठीक है। लेकिन अब उनके जो रिक्वेस्ट है अब नहीं एक्सेप्ट हो सकते, अब वो होपलेस प्लेयर्स, अब उनका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि
उन्हीं की वजह से ये सब हो रहा है, ठीक है ना। Door of the hut opened at once. Jhulan ran out. He stopped seeing the silent crowd and then tore past to run after Brinda and Bibhuti. Stop, stop, Brinda. It was only one when he reached within shouting distance that Bibhuti turned and Brinda's attention was diverted towards the chasing figure. Okay, so जैसे कि हमें पता था स्टार्टिंग में हमने, मैंने मतलब स्टार्टिंग मैंने आपको बताया था कि वहाँ पर एक जब Brinda की नज़र जाती है तो वो देखती है ना कि एक हट, मतलब जो हट का दरवाज़ा एकदम टाइटली क्लोज था एंड उसके अंदर कोई रो रहा था, तो वहाँ पर कोई और नहीं बल्कि उसकी मदर थी झूलन, ठीक है ना। तो वो जो डोर जो होता है हट का, जो झोपड़ी का जो हट डोर होता है ना, वो एक बार खुलता है उसमें से झूलन जो होती है Brinda की मदर, वो वहाँ से भागते हुए आती है। तो यहाँ पर एक मिस्टेक किया गया है, इंस्टेड ऑफ राइटिंग शी यहाँ पर ही लिख दिया गया है। तो क्योंकि she stopped seeing the silent crowd and then tore past to run after Brinda and Bibhuti, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली ही नहीं लिखना चाहिए था, शी लिखना चाहिए था, तो मैं यहाँ पर आपको मिस्टेक बता देती हूँ। तो वो एक्चुअली यहाँ पे होता कि वो रुक गई, ठीक है, जैसे ही वो उस दरवाजे से निकली, हट के दरवाजे से निकली, झोपड़ी के दरवाजे से वो निकली, तो उन्होंने देखा कि सर साइलेंट क्राउड, सारे विलेजर्स लोग एकदम चुपचाप खड़े हैं, ठीक है ना। तो वो रुक गई। देन फिर वो क्या की, फिर वो भाग के Brinda और विभूति के पास उनको रोकने के लिए वो गई। Stop, stop Brinda. It was only when he reached within shouting distance that Bibhuti turned and Brinda's attention was diverted towards the chasing figure. तो जिस टाइम वो जब वो बोल रही थी कि स्टॉप स्टॉप Brinda, यानी कि तुम रुक जाओ रुक जाओ Brinda, वो जब उसकी झूलन चिल्ला रही थी उसकी मदर, तो जैसे ही विभूति कुछ देर यहाँ पर कुछ कहीं पे पहुँचते हैं कुछ कहीं जगह पर हल्का सा, तो उनको एक शाउटिंग, एक चिल्लाने की आवाज़ आती है डिस्टेंस से, ठीक है, दूर से। तो उसी तरीके से विभूति और Brinda का अटेंशन एक डाइवर्टेड, माने कि एक चेजिंग, मतलब कि एक दौड़ता हुआ फिगर होता है ना, उस तरीके से उनका जो अटेंशन होता है उधर डाइवर्ट हो जाता है, वो लोग उस चेजिंग फिगर को देखने लग जाते हैं। Jhulan was crying unabashedly as he, as यहाँ पे स्टेट, यहाँ पे फिर से मिस्टेक होगी, यहाँ पे शी चार्ज आफ्टर हिम होना चाहिए, ठीक है। Don't take her away. He pulled at Bibhuti's shirt, his voice contorted with sobs. He spoke in staccato splutters between hiccups.
तो यहाँ पर जो झूलन थी, यानी कि Brinda की जो मॉम थी, वो बहुत अनबेशली, बहुत शेमलेसली वो रो रही थी, ठीक है। तो या इंस्टेड यहाँ पे फिर से मिस्टेक किया गया, यहाँ पे इंस्टेड लिखना चाहिए था शी, तो उन्होंने लिख दिया ही, यहाँ पर होना चाहिए था शी चार्ज आफ्टर देम, यानी कि जितने भी लोग थे उनको पीछे छोड़ के वो आगे आई, ठीक है। और कहते हैं कि don't take her away, he pulled at Bibhuti shirt, तो वो विभूति की जो शर्ट को खींचते हुए कहते हैं कि प्लीज़ इसे मत ले जाओ, ठीक है ना। His voice contorted with sobs, he spoke in staccato splutters between hiccups. तो जहाँ पर जो विभूति होते हैं उनके जो वॉइस होते हैं ना, क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं, ठीक है। वो एकदम रोने लग जाते, रोने की तरह एकदम रोने लग जाते हैं एंड वो एकदम स्टार्ट कर, यानी कि एकदम हल्का हल्का, मतलब होता है छोटे छोटे बात कहते हैं, जिसकी हल्की हल्की बात कह रहे हैं, क्योंकि वो एकदम ना स्प्लटर्स बिटवीन हिकअप्स, जब लोग हम लोग बहुत ज़्यादा रो रहे होते हैं ना, तो हम लोग एकदम
रुक रुक के रोते हैं ना, उस तरीके से वो रो रहे थे, ठीक है, उनको बीच बीच में हिकअप्स आ रहे थे। I will, I will. Jhulan pulled at her leg, so Bibhuti put Brinda down. He pulled his sister close to him and brought her head to his chest. तो जब झूलन होती है वो कहते हैं कि I will, I will, मतलब कि हाँ मैं मतलब कि Brinda का केयर करूँगी, ठीक है ना। इस तरीके से वो बोल रही होती है तो जो विभूति होते हैं वो Brinda को नीचे, मतलब वो गोदी पे लेके जा रहे हैं ना, तो वो Brinda को नीचे कर देते हैं। तो वो जो विभूति है वो अपनी सिस्टर को अपने, अ, क्लोज बुलाते हैं, ठीक है, क्लोज रखते हैं उनको, एंड उनके जो हेड होते हैं ना, झूलन के हेड अपने चेस्ट से लगा लेते हैं। I can't, I will have to make sure that she reaches a safe place where she can let her life. तो वो कहते हैं कि मैं नहीं तुम्हारे पास छोड़ सकता Brinda को, मैं, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो एक सेफ प्लेस पर रहे, ठीक है ना, जहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी जी सकती है। विभूति आंसर, तो वो आंसर करते हुए इस तरीके से वो रिप्लाई देते हैं। Will she stay with you then? Jhulan asked, not letting go of Brinda.
So यहाँ पर जो झूलन होती है वो विभूति से पूछती कि क्या जो Brinda है वो तुम्हारे साथ रह पाएगी, ठीक है ना।
So yes she will, he said. तो वो रिप्लाई करते हुए कहते हैं कि हाँ जो Brinda है वो मेरे साथ रह पाएगी। I will come for you Brinda. Jhulan raised her face towards him and wiped her ears. तो वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए आऊँगा Brinda. तो जो, जो झूलन होती है ना वो अपने फेस को रेज करती है, ऊपर की तरफ करती हैं, एंड वो उनको अपने भाई को वो देख रही होती है, एंड अपने जितने भी आँसू उनके आइस निकल रहे होते हैं उनको वो वाइप्ड कर रही होती हैं। As Jhulan comforted his daughter, यहाँ पे एक्चुअली सिस्टर मेंशन किया गया है, लेकिन यहाँ पे सिस्टर नहीं होगा, यहाँ पे डॉटर होगा, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअली झूलन की कोई बहन नहीं यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है ना। यहाँ पे सिर्फ उसकी डॉटर का मेन रोल है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे डॉटर ही होगा। गलती से यहाँ पर सिस्टर लिख दिया गया है, प्रिंट कर दिया गया है। As Jhulan comforted his daughter, Vibhuti stood a silent testimony to a pure promise between a brother and a sister, an untainted exchange between children. देखो तो यहाँ पर जैसे ही झूलन अपनी बेटी को कंफर्ट कर रही होती है, वहाँ पर विभूति जो होते हैं एकदम चुपचाप खड़े होकर विटनेस, यानी कि you know witness कर रहे थे कि एक प्योर प्रॉमिस एक भाई और बहन के बीच में है, मतलब कि एक प्योर एक्सचेंज है बच्चों के बीच में। Little did they know that for Brinda it would prevail upon every moment of her existence, but at that moment both didn't know if she will have the endless patience to wait for, यहाँ पे हिम नहीं होगा, यहाँ पे देम होगा, और whether his promise will be wasted to fate. Okay, तो यहाँ पर वो लोग कह रहे थे कि मतलब कि जो यहाँ पर झूलन उनको लग रहा था कि क्या ये प्रॉमिस जो अभी मेरे मतलब मेरे भाई ने जो किया विभूति नहीं किया कि वो उसको एक अच्छी लाइफ दे पाएगा, क्या ये रियलिटी में वो कर पाएगा, ठीक है ना, कर पाएगा, या फिर ये ऑलरेडी, या फिर ये ख़त्म हो जाएगा, या वो प्रॉमिस को भूल जाएगा, ठीक है। But for now it was promise Jhulan was most sure about. But ये एक ऐसा प्रॉमिस था जहाँ पर जो झूलन थी वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा श्योर थी कि नहीं मेरा भाई ऐसा नहीं करेगा, एंड वो Brinda का और भी अच्छे से ध्यान रखेगा।
So now extracted from the Lost and Found in Banaras by Mona Verma. तो ये जो स्टोरी है जितना भी हमने अभी देखा वो एक बुक से लिया गया है जो है Lost and Found in Banaras, जो मोना वर्मा ने लिखा है। एंड यहाँ पे ही हमारी chapter number 9 Widow chapter ख़त्म हो जाता है। I hope you all like it and don't forget to subscribe my channel, क्योंकि ये मेरे को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है कि मैं और चैप्टर्स आपके लिए अपलोड करूँ। That's all for today and thanks for watching.